पेट में गैस का बनना और गैस का पास होना ये टोटली नेचुरल प्रोसेस है, पर अगर यही गैस बहुत ज़्यादा बनने लगती है और बहुत ज़्यादा आपको पास करनी पड़ती है बदबू के साथ, तो क्या ये किसी गंभीर बीमारी के लक्षण तो नहीं? और अगर हैं तो इसका आयुर्वेद में क्या उचित उपचार, क्या उचित treatment अवेलेबल है? तो आज इस वीडियो में हम ये सारी बात क्लियर करने वाले हैं। हेलो एवरीवन, मैं हूं Dr Varun Sharma और आप देख रहे हैं Ask Health Guru. तो चलिए फटाफट से वीडियो शुरू करते हैं। पहले एक बात मैं क्लियर करना चाहूंगा कि ज़्यादातर डॉक्टर या यूट्यूब पे बहुत सारी ऐसी वीडियो भी हैं जिसमें बोला गया है कि खाने पीने की गड़बड़ी की वजह से ये सारी समस्या होती है। 90% ये बात बिल्कुल सच है, पर 10% मैं एक एग्जाम्पल आपको देना चाहता हूँ। सपोज कीजिए घर में 5 लोग हैं, 5 सदस्य हैं और पांचों एक जैसा खाना पीना रहन सहन कर रहे हैं, पर खाना खाने के बाद किसी को एसिडिटी, किसी को गैस की समस्या, किसका डाइजेशन बहुत बढ़िया होता है उसको कोई समस्या नहीं होती, और किसी को कॉन्स्टिपेशन जैसी समस्या भी हो जाती है। ऐसा क्यों? क्यों? क्योंकि इसके कारण है आयुर्वेद में स्पष्ट रूप से बताए हुए कि जिसका डाइजेस्टिव सिस्टम वीक है यानी कि अग्नि वीक है उसको ये समस्या आएंगी, लीवर की कमजोरी, और जाहिर सी बात है आयुर्वेद में वात पित्त कफ दोष का इम्बैलेंस, इनकी वजह से ये सारी समस्या होती हैं। और भी बहुत सारे कारण हैं जिनकी वजह से गैस्ट्रिक ट्रबल यानी कि बॉडी में गैस, शरीर में गैस का बनना क्या है, रात में ना सोना यानी कि देर रात तक जागना, और दिन में सोना, दिन में 2-3 घंटे की नींद लेना, इन दोनों के ऑल्टरेशन से क्या होगा, वात दोष बढ़ जाएगा। वात दोष बढ़ेगा तो जाहिर सी बात है गैस बॉडी में बनेगी एक्स्ट्रा और निकलेगी भी। और अगर आप बहुत ज्यादा स्ट्रेस ले रहे हैं, तनाव ले रहे हैं, इसकी वजह से भी हो सकता है। आपका खाने पीने का तौर तरीका बिल्कुल गलत है, इसकी वजह से तो होगा ही होगा। और अगर आपका लाइफस्टाइल पूरा सिडेंट्री है यानी कि आप 24 घंटे बैठे रहते हैं, कुर्सी पे बैठे रहते हैं, लैपटॉप के सामने बैठे रहते हैं, टीवी के सामने बैठे रहते हैं, खाते रहते हैं, पीते रहते हैं, कोई एक्सरसाइज नहीं करते, कोई वर्कआउट नहीं करते हैं, 24 घंटे बैठे रहते हैं, तो जाहिर सी बात है इससे तो गैस्ट्रिक ट्रबल होगा ही। और अगर आपको लंबे समय से कब्ज यानी कि कॉन्स्टिपेशन की समस्या है, या फिर आप बहुत ज़्यादा नॉन वेजिटेरियन आइटम खाते हैं, तो इनकी वजह से भी एक्स्ट्रा गैस यानी कि वात दोष बिगड़ता है और शरीर में गैस बनती है जिसको पास करने की अर्ज होती है, बदबूदार गैस होती है वो। तो इन सारे कारणों को अगर आप लंबे समय तक इन रीजंस को फॉलो करते रहेंगे, ऐसा ही लाइफस्टाइल चलता रहेगा आपका, तो ये आपके बॉडी के डाइजेस्टिव सिस्टम पे नेगेटिव इंपैक्ट डालेंगे, लीवर को कमजोर कर देंगे।
और उसकी वजह से वात पित्त कफ जो दोष है शरीर में वो इम्बैलेंस हो जाते हैं, खास तौर पे वात दोष इम्बैलेंस हो जाता है। और लंबे समय तक अगर ये इम्बैलेंस रहेगा तो शरीर में आम दोष की उत्पत्ति होगी, आम दोष बनेगा, यानी कि शरीर में टॉक्सिन्स होंगे और शरीर में जो खाना जो पच नहीं रहा है सड़ता रहेगा, उसमें और गैस बनेगी, सड़ता रहेगा वो, तो ये सारा प्रोसेस चलता रहता है, साइकिल बन जाती है एक। तो जब तक आप अपना लाइफस्टाइल अच्छे से ठीक नहीं करेंगे और उसका प्रॉपर उचित treatment नहीं लेंगे और शरीर से टॉक्सिन्स बाहर नहीं निकालेंगे, शरीर को डिटॉक्सिफाई नहीं करेंगे, तो ये ठीक होना संभव नहीं है। तो बात कर लेते हैं इसके treatment के बारे में। treatment इसी के जो कारण है उनमें ही छुपा हुआ है, यानी कि जो कारण है उनको अगर हम रिमूव कर देंगे तो ये भी धीरे धीरे सही होने लगा। तो सबसे पहले कारण जो लाइफस्टाइल है उनको सुधारना है। दूसरा, जो शरीर में जमा टॉक्सिन्स है, आम दोष बन गया है, उसको शरीर से बाहर निकालना है। कैसे निकालेंगे? उसके लिए जो बेस्ट जो मेडिसिन है, जो हर्बल है मेडिसिन, वो है हरड़। हरड़ का चूर्ण मार्केट में इजीली अवेलेबल है। एक से दो चम्मच हरड़ का चूर्ण आपको लेना है रात में सोने से पहले गर्म पानी के साथ, और तीन से चार दिन लगातार लें, आपको रात में आपको लेना है। इससे क्या होगा, सुबह मॉर्निंग में पतला पतला मल आने की संभावना होगी, तीन से चार मल आपको आएंगे पतले। इससे शरीर का टॉक्सिन्स बाहर निकलेगा। चार दिन तक आपको लगातार लेना है, शरीर डिटॉक्सिफाई होगा। साथ ही साथ हम बॉडी की अग्नि यानी कि डाइजेस्टिव फायर पे भी काम करेंगे। हमें बॉडी को दीपन पाचन करना है बॉडी का, यानी कि अग्नि को दीप्त करना है और आम दोष का जो पाचन करना है। तो दीपन पाचन के लिए बेस्ट जो हर्बल कॉम्बिनेशन है वो है आपका अजवाइन। 50 ग्राम आपको लेनी है अजवाइन, उसमें 50 ग्राम जीरा मिलाना है और इनको भून लेना है। साथ ही साथ इसमें आपको मिलानी है 10 ग्राम हींग, 10 ग्राम मेथी दाना, ये भी आप भून लीजिए, और इसमें आपको मिलानी है 50 ग्राम सौंफ। तो ये सारा कॉम्बिनेशन आप तैयार कर लीजिए, इसका पाउडर बना लीजिए फाइन। आधी चम्मच सुबह, आधी चम्मच दोपहर में और आधी चम्मच रात में आपको खाना खाने से आधे घंटे या पंद्रह मिनट पहले लेना है इसे गर्म पानी से। तो ये लगातार आप 21 दिन तक करेंगे। फाइनली लीवर को और डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए हम लेंगे द्राक्ष आसव और अभयारिष्ट। आपको इजीली मार्केट में मिल जाएगा। 10 एम एल द्राक्षासव और 10 एम एल अभयारिष्ट मिला लीजिए, उसमें 20 एम एल पानी मिला लीजिए। अच्छे से मिलाने के बाद खाना खाने के तुरंत बाद आपको लेना है सुबह और रात में। तो ये सारा treatment आप 21 डेज तक फॉलो करें। जो विरेचन है यानी कि जो हरड़ का चूर्ण है वो सिर्फ चार दिन तक आपको लेना है। तो ये फॉलो कीजिए, डेफिनेटली आपको बहुत आराम मिलेगा, बहुत रिलीफ मिलेगा। सिर्फ गैस ही नहीं और भी बहुत सारी समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। कुछ पूछना है वो भी आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए and thanks for watching my video.